हे गाइस, आज के इस वीडियो में एक बार फिर से देखने वाले हैं कि 5 EMA setup ने आज की डेट में bank nifty में किस तरीके से परफॉर्म किया और अगर आप लोग इसमें एंट्रीज बनाते तो वो कौन-कौन सी एंट्रीज हैं जिनको अवॉइड करना था और किस entry के अंदर आपको शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड लेना था। इस वीडियो में हम कंप्लीटली डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के साथ पूरा बने रहिए, क्योंकि कोई भी strategy अगर आप उसका प्रोसेस और लॉजिक समझ जाते हैं तो ऐसे में आपके लिए उस strategy को यूज़ करना, साथ ही साथ उसके अंदर कोई भी चेंजेस करना अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट आपके लिए ईजी हो जाता है। तो इसीलिए प्रोसेस एंड लॉजिक को समझिए। प्रॉफिट इज सेकेंडरी, प्रॉफिट तो होगा ही और लॉस तो होगा ही, ये दोनों चीज़ें पार्ट ऑफ द गेम है। लेकिन किसी भी strategy का लॉजिक एंड प्रोसेस समझने से आप नई strategy को बनाना भी सीख सकते हैं, साथ ही साथ एग्जिस्टिंग strategy जो आपके पास है उसके अंदर अगर आपको कोई चीज़ चेंजेस करना है तो वो भी आप कर पाएंगे। अगर वीडियो पसंद आता है लाइक ज़रूर कर दीजिए, और मैं तो कहूँगा अभी लाइक कर दीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में जब मैं ये प्रोसेस समझाने लग जाऊँगा तो आप भूल जाते हैं। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, और चैनल में पहली बार है तो कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इसी तरह की वीडियोज़ को मैं आने वाले टाइम में भी अपलोड करता रहूँगा। चलिए सीधे चलते हैं चार्ट पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि दिन की शुरुआत होती है इस कैंडल पे, और ये कैंडल बहुत ही बड़ी है साइज़ में, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 5 EMA setup अगर आप ढूंढते हैं तो आपको वन टू सेकंड कैंडल के बाद थर्ड कैंडल में entry मिलती है। अब ये चीज़ अवॉइड करनी थी, यहाँ पे जो सेटअप मिला है यहाँ पे आप अवॉइड करते वन इस टू थ्री के टारगेट को लेकर के। अब मैं बताता हूँ क्यों। जहाँ पे आप देख रहे हैं कि पहले कैंडल की क्लोजिंग जहाँ हुई है, ठीक है, पहली बात तो ओपनिंग बहुत बड़ी गैप अप हो गई, उसके बाद जहाँ पे क्लोजिंग हुई है, लेकिन इससे भी पहले मैं एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूं, जो लोग नए हैं जिनको 5 EMA setup use करना नहीं आता है, तो कोई भी कैंडल अगर 5 EMA से ऊपर क्लोजिंग दे देता है और अगर उसका लो टच नहीं कर रहा है तो जैसे ही वो लो ब्रेक होगा आपको entry लेना होता है, ठीक है। सो यहाँ पे अब मैं आपको बता दूं कि ये entry क्यों अवॉइड करनी थी, क्योंकि आप देख रहे हैं पिछले दो कैंडल ने ऑलरेडी इतना डिस्टेंस तय कर दिया है 5 EMA की तरफ। बेसिकली हम क्या करते हैं, 5 EMA से अगर कोई डिस्टेंस पे कैंडल क्लोजिंग दे देती है तो उसका लो ब्रेक होने पर entry लेके उस डिस्टेंस को ट्रेड करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे देखेंगे तो शुरू के दो कैंडल्स ने ऑलरेडी उस डिस्टेंस का आधे से ज़्यादा पार्ट कवर कर दिया है। जो चांसेस आर वेरी हाई कि 5 EMA को टच करने के बाद वो कैंडल वहां से बाउंस कर जाए। यही स्टॉक्स होता तो मैं बोलता कोई बात नहीं आप बने रहो, लेकिन options trading के अंदर एक हल्का सा बाउंस भी आपका पूरा का पूरा प्रीमियम जो है आधे से ज़्यादा लेके जा सकता है। तो ऐसे में ये वाली entry आपको अवॉइड करनी थी। हाँ, स्कैल्पर्स जो हैं जो सिर्फ एक कैंडल का प्रॉफिट एंड लॉस खेलना चाहते हैं उनके लिए ठीक है, क्योंकि अभी भी एक कैंडल का गैप था यहाँ पे। लेकिन जो वन इस टू थ्री का टारगेट लेके बैठेंगे तो उनके लिए यहाँ पे एंट्रीज जो है वो नहीं करनी थी। और यही चीज़ें मैं अपने Live Classes में बिल्कुल डिटेल में समझाता हूँ। लाइव जब ट्रेड चल रहा होता है उस टाइम पे भी दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा ट्रेड आपको अवॉइड करना चाहिए, कौन सा ट्रेड आपको लेना चाहिए। अगर आपको Live Classes का पार्ट बनना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप Live Classes का पार्ट बन सकते हैं, जहाँ पे मैं अपनी पर्सनल स्ट्रैटेजीज और साथ ही साथ 5 EMA पे अगर आप काम कर रहे हैं तो उसमें कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रख के आप अपनी एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हैं, ये तमाम चीज़ें मैं एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये वाली entry तो आप अवॉइड कर देते, क्योंकि यहाँ पे आप जानते हैं कि पहले ही बहुत ज़्यादा क्रॉस कर चुका है, ये इतना डिस्टेंस तय कर चुका है। स्कैल्पर हैं, सिंगल कैंडल का बेनिफिट लेना चाहते हैं, then you can go for a trade जब तक कि 5 EMA में कोई टच नहीं कर देता। सेकेंड entry अगर आप देखोगे तो इस वाले कैंडल पे मिली है, ये भी आपको अवॉइड करना है। पूछो क्यों? मैंने अभी आपको बताया कि 5 EMA में हम डिस्टेंस को ट्रेड करते हैं, यहाँ पे क्या डिस्टेंस है, तो इसको ट्रेड करना जो है मुश्किल होगा और ऐसे में आपके एसएल्स जो है जल्दी से हिट हो जाएंगे, क्योंकि डिस्टेंस है ही नहीं, तो डेविएशन नहीं है ज़्यादा, तो उस डेविएशन को ट्रेड कैसे करोगे, राइट। तो ये भी entry आप अवॉइड करते। आपको थर्ड entry जो है ये वाला जो है, यहाँ पे डिस्टेंस भी है, नेगेटिव कैंडल भी है, यहाँ मैं मान सकता हूँ आप entry लेंगे और आपका एसएल भी जाएगा, क्योंकि जैसे ही आपने entry लिया और अगर आप देखोगे तो ये वाली कैंडल आपका एसएल ले लेती है। एसएल है तकरीबन 58 पॉइंट का स्पॉट के चार्ट पे, तो प्रीमियम के चार्ट पे 29 पॉइंट आपका यहाँ पे जाएगा। लेकिन let me tell you, आज एक्सपायरी है, तो अगर इस पे आप देखोगे वहाँ पे जाके अपने प्रीमियम के चार्ट पे तो 29 पॉइंट नहीं जाएगा, उससे कम ही जाएगा। बहुत सारे लोगों का कहना है कि नहीं सर, स्पॉट के चार्ट पे जितना दिखता है उससे ज़्यादा प्रीमियम पे जाता है। Let me tell you, ऐसा नहीं होता है। अगर मार्केट आपकी डायरेक्शन में चल रहा है, नेगेटिव है, जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये नेगेटिव है, ऐसे में अगर मार्केट ऊपर जाके खास करके एक्सपायरी वाले दिन अगर आपका एसएल लेती है तो आपका उतने पॉइंट्स नहीं जाते जितना स्पॉट के चार्ट पे आपको दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पे 29 पॉइंट, फिर भी मैं मान लेता हूँ कि नहीं 29 पॉइंट आपका गया, ठीक है। आपको नेक्स्ट entry कौन सी मिलती है, this one, doji वाले कैंडल पे। यहाँ पे भी आप देखोगे तो डिस्टेंस है, क्लियरली विजिबल डिस्टेंस है, एक रिस्क यहाँ पे लिया जा सकता है। तो पहले वाले में आपका 58 पॉइंट का स्पॉट पे गया, ठीक है, यानी कि 29 पॉइंट्स प्रीमियम पे चले गए। तो मैं इसको लिख लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, 29 पॉइंट्स आपका कहाँ चला गया, फर्स्ट वाले में प्रीमियम पे चला गया। अब अगर मैं बात करता हूँ इस वाले का, तो इस पे आपको कितना देख मिलता है, देखो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस था 31 पॉइंट्स का, ठीक है, और 31 के हिसाब से टारगेट अगर मैं देखूँ वन इस टू थ्री का, तो कितने पॉइंट्स मिलते हैं वो देखो, this is the, ये ऑलमोस्ट 93 पॉइंट्स मान लेते हैं, ये हमारा वन इस टू थ्री का टारगेट होता। तो 93 पॉइंट्स का आधा अगर आप कर देते हो तो कितना बन के आएगा, मैं अपने Mobile के कैलकुलेटर में कर लेता हूँ, 93 डिवाइडेड बाय अगर मैं 2 करूँ तो 46 पॉइंट्स आता है, ठीक है। तो 46 आपने ले लिया प्रीमियम पे और दिया कितना था 29, तो इसको एडजस्ट कर दो, यानी कि आपने सेकंड ट्रेड में कितना ले लिया 46 पॉइंट्स और दिया कितना 29, ठीक है। तो आपका इसके बीच का डिफरेंस कितना आ गया, कितने पॉइंट का आपको बेनिफिट होता है, let me calculate, it's ninety sorry 46 minus 29, ये निकल के आ जाता है 17 पॉइंट, 17 पॉइंट्स का, ठीक है। अब इसको अगर आप मल्टीप्लाई कर देते हो किससे, 25 से, एक लॉट की हम अभी कैलकुलेशन करके चल रहे हैं, तो इसको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे 25 से तो ये निकल के आ जाएगा, वन सेक, seventeen multiply twenty five, so it's a four twenty five, four twenty five. तो ये आपका पर लॉट का प्रॉफिट होता, ठीक है। अब मैं आपको ये भी दिखाने वाला हूँ कि ये जो 46 पॉइंट्स मिले हैं ना आपको, जो आप सेकंड ट्रेड की बात कर रहे हैं, इसमें ये ज़्यादा मिले हैं कैसे, मैं आपको दिखा देता हूँ। Let's suppose one is to three आपका कहाँ कैप्चर हो रहा है, यहाँ पे, है ना। यहाँ कितना दिखा रहा है ये, अगर आप इस कैंडल के लो मार्क कर लेते हैं ताकि हमें रेफरेंस चेक करने में आसानी हो, तो मैं क्या करता हूँ एग्जैक्टली लो मार्क कर लेता हूँ कि कितना इस लो तक मूव हुआ है। कैंडल का टाइम है बारह पाँच, बारह पाँच पे आपका टारगेट हिट हो गया था और 98 पॉइंट्स गया था। अगर मैं पूरा लो इसका मार्क कर लूँ, आपने सर लो क्यों मार्क किया, वन इस टू थ्री क्यों नहीं, क्योंकि मुझे रेफरेंस दिखाना है कि सेम पॉइंट पे आपका प्रीमियम का चार्ट कितना पॉइंट आपको दे रहा था, ठीक है जी। चलो तो मैं साइड बाय साइड entry कौन सा है ये हमारा, आ, अगर मैं देखूं तो पैंतालीस हज़ार तिरपन, तो पैंतालीस हज़ार एक सौ का जो स्ट्राइक प्राइस है वो इसके नज़दीक होगा, एटीएम मान लेते हैं उसको। तो साइड बाय साइड हम डबल चार्ट खोल लेते हैं यहाँ पे, और उसके बाद मैं आपको यहाँ पे पैंतालीस हज़ार एक सौ खोल के दिखाता हूँ। पैंतालीस हज़ार एक सौ का put option, here it is, पैंतालीस हज़ार एक सौ का पुट ऑप्शन मैंने खोल लिया है। और इसमें हम क्या करेंगे, जो भी ड्राइंग्स हैं वो हटा देते हैं, और उसके बाद हम, मैं आपको दिखाता हूँ कि entry कौन से कैंडल पे हुआ था। ये देखो, ये कैंडल है ग्यारह तीस वाली कैंडल का लो टूटा था, तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, ग्यारह तीस वाली कैंडल का हाई निकालेंगे। तो यहाँ पे अगर हम मार्किंग करें, this is the candle, this one, तो ये जो डोजी सा बना हुआ है ये वाला पॉइंट देखो, ये देख रहे हो, आपको नजर आ रहा है राइट, राइट चार्ट पे। यहाँ पे 136 पे आपने जो है entry ली, क्योंकि हाई ब्रेक होने पे, यहाँ लो ब्रेक होने पे पुट में उल्टा होगा, हाई ब्रेक होने पे स्टॉप लॉस आपका कितना होगा, 31 पॉइंट्स का अगर यहाँ पे है तो वहाँ पे मान लो पंद्रह सोलह पॉइंट, सोलह पॉइंट मान लेते हैं। तो 16 पॉइंट का स्टॉप लॉस अगर मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, 136 में से अगर आप 16 माइनस करोगे, सारी कैलकुलेशन दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखते जाना। 136 में से अगर आपने 16 माइनस किया तो 120 का लो देखोगे तो 123 का है, इसको भी एडजस्ट करो तो कितना आ जाएगा, 120 का। चलो ये लगा दिया, ये हमारा स्टॉप लॉस था। अब देखो आपका जो टारगेट हिट हुआ वो है बारह पाँच वाली, और ये रही बारह पाँच वाली कैंडल। अगर इसको आप यहाँ पे हाईलाइट कर दोगे तो देखो, ठीक है, अब 196 तक गया। जब यहाँ पे इसी कैंडल पे आपको 98 पॉइंट्स दिखा रहा है टारगेट का, 98 का आधा अगर आप कर देते हो, 98 का हाफ करोगे 2 से, तो मिलना कितना चाहिए था आपको, 49 पॉइंट्स। यस और नो, 98 का अगर आप आधा करोगे 49 पॉइंट्स मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखोगे कितना मिला है, लेट मी कैलकुलेट, 196 पे पहुंच गया है, कितने वाला प्रीमियम, 136 वाला, तो आपको मिले हैं यहाँ पे 60 पॉइंट्स। आप अपने Mobile पे कैलकुलेट करके देख लेना।
136 की चीज़ 196 पे पहुंच गई, 60 पॉइंट्स आपको मिल गए। मिलना कितना चाहिए था, 98 का आधा। तो जो लोग ये बोलते हैं कि सर स्पॉट के चार्ट पे कम मिलता है, ऐसा नहीं है। जैसे जैसे एक्सपायरी के पास पहुंचेगा सेंसिटिविटी बढ़ती जाती है और उस हिसाब से मार्केट अगर आपके डायरेक्शन में चला गया तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे साफ-साफ देख पा रहे हो। 98 पॉइंट का मूव यहाँ पे दिखाने पे bank nifty में यहाँ पे आ गया 60 पॉइंट्स का मूव, यानी 46 के कंपैरिजन में अगर आप देखो तो 12 पॉइंट ज़्यादा मिले हैं। डीके की तो बात ही छोड़ दो, 12 पॉइंट उल्टा आपको ज़्यादा मिला है। अगर मेरी कैलकुलेशन कहीं पे भी आपको गलत लग रही है कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। कोई भी डाउट है आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं, I will help you to understand. तो इस तरीके से आप देखो आपने क्या किया, एक तो अनवांटेड एसएल्स बचाए, ऐसा नहीं कि ब्लाइंडली आप कहीं पे भी ट्रेड ले रहे हो। यही चीज़ें मैं सिखाता हूँ लाइव क्लास में। फिर से मैं बता रहा हूँ, लाइव क्लास का पार्ट बनना है और पर्सनल स्ट्रैटेजीज को सीखना है विद 5 EMA भी, 5 EMA भी मैं उसके अंदर इंक्लूड कर दूंगा, तो आप उस Live Classes के अंदर सारी चीज़ें सीख सकते हैं प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि ये ये वाला entry आप अवॉइड करते, ये वाली entry आप अवॉइड करते, ये वाले पे आपका एसएल जाता, लेकिन उसी एसएल को आपने अगले ट्रेड के अंदर रिकवर कर लिया। ठीक है, तो इस तरीके से प्लानिंग से ट्रेड करोगे तो ऑप्शन बाइंग से भी पैसा बनता है, लेकिन आप लोगों की प्लानिंग प्रॉपर नहीं होती है और सबसे इंपॉर्टेंट बात लर्निंग नहीं होती है, जिसकी वजह से आप जो है ट्रैप हो जाते हैं। ठीक है, अब परसेंटेज वाइज भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितना पैसा यहाँ पे बनता पर लॉट के हिसाब से। अगर यहाँ पे आप वेट कर लेते तो आपको कितना मिला है यहाँ पे सिक्सटी रुपीज़। अब सिक्सटी रुपीज़ को आप मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी फाइव से तो पंद्रह सौ रुपये। ठीक है, पंद्रह सौ रुपये का प्रॉफिट है। और इन्वेस्टमेंट कितना होता है, आप उसके लिए वन थर्टी सिक्स यानी जितने पे entry हुई थी उसको मल्टीप्लाई कर दो पच्चीस से, तो ये निकल के आता आपका चौंतीस सौ रुपये। थर्टी फोर हंड्रेड पे पंद्रह सौ, तो मैं इसका परसेंटेज वाइज आपको बता देता हूँ। इसको करने के लिए आप क्या करोगे, फिफ्टीन हंड्रेड को जो टोटल इन्वेस्टमेंट है उससे डिवाइड कर दोगे और मल्टीप्लाई कर दोगे हंड्रेड से, तो आप देखोगे forty four percent, forty four percent which is way more than enough. यानी अगर आप एक लाख रुपए लगाते तो आपका चौवालीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाता। पूरा तो आप नहीं पकड़ पाते, लेकिन चलो इसका अगर आप फोर्टी फोर परसेंट नहीं, आप पंद्रह परसेंट बीस परसेंट भी पकड़ते, बहुत अच्छा है एक दिन के लिए। तो अगर आप बहुत सही तरीके से राइट entry राइट एग्जिट के साथ आप entry करते हो तो आपको पैसा मिलेगा ऑप्शन बाइंग से भी। सीखो पहले इसको, बिना सीखे ट्रेड मत करो, नहीं तो जिस तरीके से पैसा देता है उसी तरीके से पैसा ले भी लेता है। सिखाने के लिए मैं हूँ, सारी चीज़ें यूट्यूब वीडियो पे एक्सप्लेन करना, आपके डाउट्स को समझना ये पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसीलिए Live Classes हैं, उसका पार्ट बनिए और सीखिए मेरे साथ, जो भी आपके डाउट्स हैं उसको पूछिए और उसके बाद आप ट्रेड लीजिए एंड सी द डिफरेंस. मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things. और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने जितने भी जानकार लोग हैं जो trading से लेकर इंटरेस्टेड हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। Thank you so much.